आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम सीखने वाले हैं webview. तो webview क्या होता है मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, प्लस मैं आपको कोड करके भी दिखाऊंगा कि webview होता क्या है और webview का हमें यूज़ कब करना चाहिए। तो ये सब कुछ हम मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन भी करूंगा और मैं आपको यहाँ पे करके भी दिखाऊंगा। तो इसके लिए चलते हैं हम सबसे पहले अपने क्रोम पे, और मैंने आपको क्रोम पे ला चुका हूँ। और यहाँ पे देखो आपको सिंपली सर्च करना है webview in Android, तो आपको ऑफिशियल एंड्रॉयड की Website मिल जाएगी। आपको उस पर आने के बाद यहाँ पे सब कुछ webview से रिलेटेड चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैं कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ और बाकी आपको इन डेप्थ में एक्सप्लोर करना हो तो आप यहाँ पे आके इसको एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे कोई भी एप्लीकेशन जिसमें आपको वेब का इस्तेमाल करना हो, यानी कि जैसे ये हमारा Website है, इसको आपको अपने Mobile एप्लीकेशन में दिखाना होगा, तो आप ये क्या यूज़ करोगे, webview का यूज़ करोगे। webview क्या है, हमारे पास एक व्यू का क्लास है जो कि हमें अलाउ करता है किसी भी Website को अपने Android एप्लीकेशन में शो करवाने के लिए। जैसे कि मान के चलो हमें हमारी Website खोलनी है Neat Roots, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ Neat Roots डॉट कॉम। तो जैसे मैंने Neat Roots डॉट कॉम खोला यहाँ पे, तो इसको मान के चलो मुझे दिखाना है कहाँ पे, अपने Mobile एप्लीकेशन में। तो मैं क्या करूँगा, उसको कैसे दिखाऊँगा Mobile एप्लीकेशन में। वैसे तो हम ब्राउज़र का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मान के चलो आप किसी एप्लीकेशन में, आप अपने एप्लीकेशन में उसको इंटीग्रेट करना चाहोगे तो आप कैसे करोगे। और समटाइम हमारे पास क्या होते हैं, कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन तो होते हैं जो हमारे पास ऑनलाइन ही मतलब अवेलेबल होते हैं, उनको अगर हम इम्प्लीमेंट करना, मतलब उनको भी हम अगर शो करवाना चाहते हैं तो उनको भी हम यहाँ पे कैसे दिखाएंगे। जैसे कि मान के चलो आपको पीडीएफ ओपन करवाना है या किसी कोई बिल है हमारे पास जो अवेलेबल है उसको आपको शो करवाना है। जैसे किसी ने कोई सामान परचेज़ किया, उसका बिल है, उसको आपको अगर शो करवाना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे webview के थ्रू उसको शो करवा सकते हो। तो webview के लिए हमें देख लेते हैं क्या क्या चीज़ों की जहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। webview के लिए हमें सबसे पहले एक webview लगाना पड़ेगा और उसको हमें अपने मेन फाइल में लगा के हमें वहाँ पे एक यूआरएल डालना पड़ेगा, जो भी आपका Website का नेम होगा वो, और उसके बाद हमें उसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार चलते हैं अपने android studio पे और क्रिएट कर लेते हैं एक project.
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे एंड्रॉयड के चैंपियन।
मैं यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद नेक्स्ट पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे लिख लूँगा मैं webview, ठीक है। और आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। और हमारा प्रोजेक्ट रेडी हो रहा है, तब तक मैं इसको यहाँ पे ऐसे कर लेता हूँ, थोड़ा सा इसको कर लेते हैं जूम और एक्टिविटी मेन पे चलते हैं अपन। और यहाँ पे जाने के बाद चलते हैं हम इसको कर लेते हैं स्प्लिट में और इसको कर लेते हैं मिनिमाइज़, इसको भी कर लेते हैं यहाँ पे हम मिनिमाइज़ और इसको कर लेते हैं हम एक्सपेंड, इसको कर लेते हैं थोड़ा सा छोटा और इसको कर लेते हैं हाइड यहाँ पे और इसको कर लेते हैं थोड़ा सा इसको बड़ा। अब यहाँ पे करना क्या है, जो हमारा टेक्स्ट व्यू है उसकी जगह हम यहाँ पे क्या यूज़ करने वाले हैं, हम यहाँ पे हम webview यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ webview, और webview डालते हैं आपके पास ये आ जाएगा। मैं मैच पेरेंट कर लेता हूँ और इसको भी मैं मैच पेरेंट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं करता हूँ इसको यहाँ से क्लोज़ और इसकी एक आईडी दे देते हैं हम आईडी, और यहाँ पे डाल देंगे हम webview, आपकी मर्ज़ी आप कुछ भी डाल देना। और मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से कंस्टेंट। तो यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक किया और ऑटोमेटिक ये कंस्टेंट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ इसके बैक एंड के कोड पे। आपके पास भी ग्रेस ग्रेस शो होगा तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आपका ये वर्क नहीं कर रहा है, ये वर्क कर रहा है, लेकिन अब हमें इसमें कुछ चीज़ें शो करवानी पड़ेगी। तो हम यहाँ पे आ चुके हैं अपने मेन एक्टिविटी में, और मेन एक्टिविटी में आने के बाद हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, व्यू बाइंडिंग इनेबल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे हम जाते हैं और यहाँ लिख देते हैं बिल्ड फीचर, और इसके अंदर हम डाल देंगे व्यू बाइंडिंग और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ट्रू, और इसको मैं यहाँ पे सिंक कर लेता हूँ। और ये हमने इसलिए सिंक किया और हमने व्यू बाइंडिंग का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि हम मैनुअली इस जो आईडी है इसको हम फाइंड नहीं करना चाहते हैं, हम डायरेक्ट इसको यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इनिशलाइज कर लेता हूँ बाइंडिंग को। तो private let init var binding और equal to, sorry input binding नहीं करना था हमें, एक्टिविटी, ओके, और यहाँ लिखना है आपको बाइंडिंग, और ये हमारे पास आ रहा है, आ नहीं रहा है इसलिए बिकॉज ये सिंक हुआ ही नहीं है, ठीक है। तो मैं वापस यहाँ पे सिंक कर लेता हूँ और इसके बाद अब हम यहाँ पे करेंगे बाइंडिंग, तो हमारे पास आ जाएगा एक्टिविटी मेन बाइंडिंग। और इसके बाद मैं क्या करूँगा बाय लेजी, और यहाँ पे लिख दूँगा मैं, और यहाँ पे लिखेंगे हम binding dot, sorry binding activity main binding dot inflate, और यहाँ पे लिख देंगे हम लेआउट इन्फ्लेटर। और इसके बाद यहाँ पे आएंगे हम और यहाँ करेंगे बाइंडिंग डॉट, यहाँ पे करेंगे हम रूट, और एक चीज़ आपको लेट इन वेयर यहाँ से हटा लेना है आपको, और यहाँ पे, और ये जो वेयर है इसको आपको क्या करना है, वेल में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। आपकी बाइंडिंग यहाँ से हो जाएगी कंप्लीट। अब डायरेक्ट आप किसी भी व्यू के एक्टिव, किसी भी व्यू के आईडी को आप डायरेक्ट फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, सबसे पहले हमें फाइंड करना है अपने webview को। तो यहाँ पे लिखूँगा मैं बाइंडिंग डॉट, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास webview. तो webview मैंने यहाँ पे इसको क्या कर लिया, फाइंड कर लिया। अब इसमें मुझे क्या करवाना है, अपने यूआरएल को लोड करवाना है, मतलब कि तो यहाँ पे लिखेंगे हम डॉट लोड, और यहाँ पे आपके पास आ गया डॉट लोड यूआरएल का ऑप्शन, आपको इसको क्लिक करना है। अब इसमें हमें कुछ चीज़ें पास करनी है जो कि हमारे पास क्या होने वाला है, जैसे कोई भी आपका Website है आपको उसको पास करना पड़ेगा यहाँ पे। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि developers dot android dot com यहाँ पे आ रहा है। तो ऐसे आपको किसी भी जो भी Website आपको ओपन करवाना है उस Website का आप यहाँ पे क्या डालोगे, यूआरएल डालोगे। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ और Neat Roots को यहाँ पे मैं करता हूँ कॉपी, और कॉपी करने के बाद मैं करता हूँ यहाँ पे जाने के बाद इसमें पेस्ट। लेकिन देखो जब मैंने पेस्ट किया तो यहाँ वहाँ पे तो मेरे पास क्या दिखा रहा था, Neat Roots दिखा रहा था डॉट कॉम, लेकिन यहाँ पे जब मैंने पेस्ट किया तो एच टी टी पी एस और क्या बोलते हैं कॉलन स्लैश स्लैश और Neat Roots डॉट कॉम आया। तो मेक श्योर कि आपको भी इसको ऐसे ही यहाँ पे डालना है। अगर मान के चलो आप डायरेक्ट यहाँ से कॉपी करके पेस्ट नहीं करते हो तो भी आपको क्या लगाना है, एच टी टी पी एस ज़रूर लगाना है या एच टी टी पी आपको ज़रूर ही लगाना है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। और उसके बाद आपको डबल कॉलन लगा के डबल स्लैश लगाना है, उसके बाद आपका वेबसाइट का नेम और उसके बाद एक, एक और स्लैश लगाना है आपको, फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, जो भी आपका वेबसाइट होगा वो आपके webview में शो कर जाएगा। तो मैं इसको कर लेता हूँ कंट्रोल ऑल्ट फॉर्मेट, ठीक है, मैंने इसको फॉर्मेट कर लिया। अब क्या करना है हमें, अभी भी ये एप्लीकेशन हमारा चलेगा नहीं, क्योंकि जो हमारा वेबसाइट होता है वो किसके थ्रू चलता है, नेट के थ्रू चलता है। तो अगर मान के चलो हमने नेट डिस्कनेक्ट कर दिया तो आप किसी भी वेबसाइट को गो थ्रू नहीं कर सकते हो। जैसे मान लो यूट्यूब चलाना है आपको तो आप नहीं चला सकते हो, वहाँ पे आपके पास वो दिखा देगा कि आपके इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हो। तो सेम हमारे को अपने एप्लीकेशन में भी webview को एक्सेस करने के लिए हमें इंटरनेट की ज़रूरत होती है। तो इंटरनेट की ज़रूरत होती है तो हम क्या करते हैं, इंटरनेट की परमिशन लेते हैं और हमारे मोबाइल में इंटरनेट होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, परमिशन के लिए हम जाते हैं मैनिफेस्ट में, और मैनिफेस्ट में जाने के बाद इस ब्लॉक के बाद कहीं भी आप परमिशन ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ और यहाँ डालता हूँ मैं यूज़र परमिशन, और यहाँ पे मैं डाल दूँगा हमें क्या चीज़ यूज़ करना है, इंटरनेट। तो मैं यहाँ पे डालूँगा इंटरनेट। तो आपके पास मिल गया इंटरनेट का, तो आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जाने के बाद इसको क्या कर देना है, क्लोज़ कर देना है। तो मैंने इसको क्लोज़ कर लिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अपने एप्लीकेशन में इंटरनेट भी यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं इसको अब रन करता हूँ और चेक कर लेते हैं कि हमारा वेब एप्लीकेशन जो है वो रन हो रहा है या नहीं। और हमारा एप्लीकेशन लोड हो चुका है और अब यहाँ पे मेरे पास कुछ नहीं दिख रहा है और कुछ टाइम बाद मेरे पास क्या आ गया, हमारा पूरा वेबसाइट आ चुका है, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरी की पूरी वेबसाइट हमने यहाँ पे अपने एप्लीकेशन में शो करवा लिया है, ठीक है। तो आप भी इसी तरीके से एंड्रॉयड में के एप्लीकेशन में आ, क्या कर सकते हो, अपने वेबसाइट को व्यू करवा सकते हो। अब कुछ चीज़ें यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ है कि एक तो यहाँ पे यूआरएल आपका शो नहीं होता, जैसे, जैसे कि आपको देखो यहाँ पे यूआरएल शो हो रहा था, वो चीज़ यहाँ पे शो नहीं होती है हमारे, मतलब हमारे इस वाले एप्लीकेशन में ना यूआरएल शो होगा। आपने जो एक बार वहाँ पे डाल दिया आप उसी को क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। जैसे मैंने Neat Roots डॉट कॉम डाला था तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, Neat Roots डॉट कॉम को ही यहाँ पे देख सकता हूँ, ठीक है। दूसरा मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं देख सकता। लेकिन एक चीज़ आप देखो कि यहाँ पे ये चीज़ हमारे पास कैसे शो हो रही है, इस टाइप में शो हो रही है, और यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन कैसे शो हो रहा है, मोबाइल के एप्लीकेशन की तरह यहाँ पे शो हो रहा है। तो मेक श्योर कि आप जो भी वेबसाइट को यूज़ कर रहे हो वो रिस्पॉन्सिव भी हो, यानी कि वो मोबाइल के लिए भी बनी हुई हो एप्लीकेशन, ठीक है। तो उसको जानने के लिए हम कैसे करेंगे कि जो वेबसाइट आपको यहाँ पे लोड करवाना हो तो आप उसको क्या करना, नॉर्मली आप छोटा करना, और छोटा करने के बाद क्या कर सकते हो आप इसको छोटा करके देख सकते हो। तो जैसे आप छोटा करोगे तो वो एप्लीकेशन मतलब जो वेबसाइट है वो अगर रिस्पॉन्सिव होगी तो ऑटोमेटिक जैसा आपके पास यहाँ दिख रहा है वैसे आपके पास यहाँ भी ये चीज़ें शो होने वाली है। देखो बिल्कुल सेम शो हो रहा है, जैसे हमारे पास यहाँ है वैसे का वैसे हमें यहाँ भी शो हो रहा है, ठीक है। अब जैसे कुछ चीज़ें यहाँ पे वर्क नहीं कर रही है, जैसे ये हमारे पास जेट पैक कंपोज लिखा हुआ नहीं आ रहा, तो ये चीज़ें क्या है जावा स्क्रिप्ट से ली हुई है। जैसे हम इस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है, और जैसे मैंने यहाँ पे बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्या हुआ, दूसरे चीज़ पे ओपन हो गया। मतलब हमारा जो ब्राउज़र था इनबिल्ट हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन का, उस पर हमारे पास ये चीज़ ओपन हो गई। तो हम ये नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि यहाँ पर हर चीज़ काम करे और ये चीज़ें भी काम करने लग जाए। तो इसके लिए क्या होती है, यहाँ पर जावा स्क्रिप्ट का यूज़ किया होता है, तो उसको हमें यहाँ पर इनेबल करना पड़ता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे अपने इनेबल कर लेते हैं अपने जावा स्क्रिप्ट को भी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इसके बाद यहाँ पे बाइंडिंग, सॉरी एंटर करता हूँ मैं यहाँ पे, और बाइंडिंग डॉट, और यहाँ पे मैं लिखूँगा जो हमारा webview है डॉट, और यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करनी है, इसकी सेटिंग करनी है। तो यहाँ पे मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ डॉट, और यहाँ पे मैं क्या कर लूँगा जावा स्क्रिप्ट, और यहाँ पे इनेबल करके और इक्वल टू कर दूँगा मैं इसको ट्रू। तो मैंने यहाँ पे ट्रू कर दिया। अब इससे क्या होगा कि इसकी जावा स्क्रिप्ट भी यहाँ पे ट्रू हो चुकी है। अब देखो यहाँ पे आपको एक वार्निंग शो हो रही है, तो इस वार्निंग को हटाने के लिए हम यहाँ पे क्या बता रहे हैं, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और शो कॉन्टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो आपको दिखाएगा यहाँ पे suppress with set Java JavaScript enable with an an annotation. तो आपको बस इसको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका एनोटेशन भी ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो आपके पास एनोटेशन यहाँ पे लग चुका है और इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। अब क्या करते हैं, मैं इसको वापस से रन करूँगा और यहाँ पे चेक करेंगे अपन कि ये चीज़ें वर्क कर रही है या नहीं। तो वापस लोड हुआ हमारा एप्लीकेशन। अब देखो यहाँ पे हमारे पास जो जावा स्क्रिप्ट के से चीज़ें की हुई थी वो भी हमारे पास शो हो रहा है, और यहाँ पे हम सर्च पे क्लिक करेंगे तो, लेकिन अभी एक चीज़, अभी ये हमारे पास वापस से क्या हुआ, क्रोम में ओपन हुआ है। तो इसके लिए इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक वेब क्लाइंट का नाम ऑप्शन होता है, उसको भी हमें यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं करूँगा बाइंडिंग, सॉरी ट्रू के बाद binding dot web view dot web client, और यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा, इसको इक्वल टू कर दूंगा webview क्लाइंट। बस आपको इतना करना है। अब इतना करने के बाद आपके पास ये एप्लीकेशन हमारे एप्लीकेशन में ही ओपन होगा, ब्राउज़र में जाके ओपन नहीं होगा। तो मैंने यहाँ पे सर्च पे क्लिक किया तो देखो यहीं पे चीज़ें चल रही है, ये दूसरे वेबसाइट पे हमारा ओपन नहीं हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एनरोल पे क्लिक करोगे तो आपका क्या होगा, यहीं पे जो चीज़ होना होगा वही चीज़ होगा। जैसे, जैसे कि यहीं पे दूसरा पेज क्या हुआ, ऑटोमेटिक लोड हो रहा है, ठीक है। तो ये लोड हो गया हमारे पास। अब हमें कहीं पे दूसरे वेबसाइट पे ये लेके नहीं जा रहा है। तो आपको इतनी तीन चीज़ें करनी थी जो जिससे आप क्या कर सकते हो, अपने एप्लीकेशन में ही webview को इनेबल कर सकते हो। अब मान के चलो मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़ कि ये जो हमारा एप्लीकेशन है, अब जैसे मैं इस पर बैक पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, हमारा एप्लीकेशन क्या कर गया, क्लोज़ हो गया। लेकिन हमने यहाँ पे क्या किया था, एक पेज खोला था। जैसे मैं यहाँ पे मान के चलो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो एक पेज खुला, लेकिन यहाँ पे मैं जैसे बैक करूँगा तो मुझे वहाँ पे लेके नहीं जाएगा, बल्कि क्या होगा, हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे क्लोज हो जा रहा है। तो इसको हम कैसे हैंडल करेंगे, तो इसके लिए चलते हैं हम अपने क्रोम पे, और मैं आपको यहाँ पे चीज़ें दिखा देता हूँ। और भी जहाँ पे बहुत सारे मेथड हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने इस webview में। जैसे कि आपको कुछ टोस्ट वगैरह लगाना हो तो जैसे आपको टोस्ट लगाना होगा तो आप टोस्ट को भी यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। टोस्ट का कोड भी मिल जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पे क्या करना है, नेविगेशन को हैंडल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पेज वाला है तो आपको पेज को भी हैंड नेविगेशन हैंडल कर सकते हो। हमें यहाँ पे क्या करना है, बस बैक प्रेस को हम यहाँ पे हैंडल करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास बैक प्रेस को हैंडल करने के लिए कुछ मेथड है, इसको हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से करता हूँ कॉपी और अपने चलते हैं अपने android studio पे। और android studio पे जाने के बाद मैं इसको यहाँ पे करूँगा पेस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे जो चीज़ हमें इंपोर्ट करने के लिए कह रहा है, हम इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। और इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे हमारे webview का आईडी देना है। तो हमारे webview का आईडी क्या है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ बाइंडिंग डॉट, और हमारे webview का नाम क्या है, webview है। तो यहाँ पे हमने कैपिटल था इसलिए हटा दिया इसको, ठीक है। अब यहाँ पे भी मैं कर लूँगा बाइंडिंग डॉट webview, ठीक है। तो हमारे webview का आईडी भी आ चुका है, ठीक है। अब क्या होगा यहाँ पे, जैसे अगर हम कोई एप्लीकेशन मतलब जैसे कोई हम पेज को लोड करवाते हैं, उस पर क्लिक पे हम क्या करवाएंगे, लोड करवाएंगे। तो अगर उसमें उसकी क्या बनती है, हिस्ट्री बनती है, यानी कि उसका बैक प्रेस में स्टैक में कुछ बनता रहता है। तो फिर क्या बोलते हैं, अगर हम बैक पे क्लिक, क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जो पिछले वाला जो था ना हिस्ट्री में अगर है तो क्या होगा, वो वहाँ पे वो चल जाएगा। अगर नहीं होगा तो यहाँ पे क्या होगा, ऑटोमेटिक वो चीज़ ऑफ हो जाएगी, हमारी एप्लीकेशन मतलब बंद हो जाएगी, और या फिर जो भी एक्टिविटी हमारी खुली रहेगी वो हमारे पास यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो अब जैसे कि मान के चलो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, तो पहले हम यहाँ पे बैक कर रहे थे तो क्या हो रहा था, यहाँ पे डायरेक्ट क्या हो रहा था, यहाँ एप्लीकेशन बंद हो रहा था। लेकिन अब मैं यहाँ पे बैक पे क्लिक करूँगा तो हमारे पास पीछे जहाँ पे थे हम वहाँ पे आ चुके हैं। अब मैं एक बार और चलता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद एनरोल नाउ पे चलता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास ये आया, लेकिन यहाँ पे ये चला नहीं। तो मैं एक बार बैक करूँगा तो यहाँ पे हमारे पास आए, एक बार और बैक करूँगा तो हम यहाँ पे आए, हमारा एप्लीकेशन बंद नहीं हुआ। लेकिन अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिक हमारे पास यहाँ पे एप्लीकेशन कर गई क्लोज। तो that's all for today's video. तो ऐसे ही मोर इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और जिस भी वीडियो में आपको अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप उसको हमें कमेंट करके बता सकते हैं इस वीडियो के नीचे। और अगर आपने भी ये चीज़ें कर, कर लिया है तो आप इसको भी बता सकते हो कि हमने भी ये चीज़ कर लिया है। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.